ग्यान वापी का चौथा पार्ट, अब तक हमने तीन पार्ट देखा, छे मई को क्या हुआ, कोट के आदेश की अवेलना कैसे हुई, तीसरा ग्यान वापी मंदिर को गिरा कर मस्जद बनाने का असली फर्मान को कैसे फार्सी से उर्दू करके किताबों से हटाया गया, जूट भी हम इसके बारें बात करते रहेंगे, आखरी इसलिए क्योंकि हुएते दिनों बाननीय नयायले ने सर्विक्षन में अर्चन डालने वालों के चेहरे पर करारा तमाचा मारते हुए, अपने सर्विक्षन के आदेश को फिर से दोहराया है, तो जैसे जैसे टीम काम कर रही नहीं देखा है, तो अब आप जाईए पार्ट एक, दो, तीन, जाकर देखिए, फिर आप पार्ट चार को समझ पाएंगे, ग्यान वापी मामले पर इतना डिटेल और कहीं नहीं मिलेगा आपको, हाँ तो अब आगे बढ़ते हैं, आज मैं आपको वो सच बताऊंगी, जो वाकई में अभी हुआ था, काशी इतिहास से भी पुरानी नगरी है, इसका जिक्र तब भी हुआ है, जब ये दुनिया सभिता और संस्कृती जैसे जीवन के आयामों को जानता भी नहीं था, हमारे भोले नात जहां अपने क्रोध के लिए महाकाल के रूप में भोले नात के ध्यान की अवस्था को लिंग हो जाना कहते हैं, और जोती का अर्थ है प्रकाश पुंज, भोले नात अपने इनी चौसत स्थानों में कहीं भी ध्यान मगन हो जाते थे, यह बात तब की है जब देवी सती अपने पिता के साथ हिमाले पर इस बात सिक्रुद हो और उसे यग के वेदी में कूद गई, जिसे हिमाले ने जलाया था, देवी सती के यग वेदी में कूद जाने की खबर से भोले नात क्रोधित हो गए और अपने महाकाल के वेश में आकर तांडव करने लगे, महाकाल देवी सती के मृत शरीर को लेकर तांडव कर रहे थे, उनके क्रोध को शांत करना इस ब्रह्मांड के लिए नितांत आवश्चक हो गया था। इसलिए विश्णु जी ने अपने चक्र से माता सती के मृत शरीर के कई टुकडों में बाट दिया। माता सती के अंग जहां जहां गिरे उस अस्थान को शक्ती पीट कहा जाता है। क्रोध तो महाकाल का तब शांत हो गया था लेकिन यह कून कालिक नहीं था। अब माता सती जब भोले के साथ नहीं रही थी, तो भोले ने तै किया कि अब वो भी हमेशा के लिए अंतर ध्यान में चले जाएंगे. और अंतर ध्यान में जाने के लिए भोले ने अपने सबसे प्रियस्थान काशी को चुना. तो अब मैं धीरे धीरे आपको डॉट से डॉट जोडने की कोशिश करती हूँ, आप समझेगा. भोले भले बाहर से शांत थे, लेकिन अभी भी अंदर से मन उनका तांडव कर रहा था. तांडव करते मन में ध्यान में जाना संभब तो था ही नहीं. ध्यान में जाने के लिए मन का शांत होना आवश्यक था और शांत होने के लिए जल की आवश्यक थी. तो उन्होंने अपने तरिशूल से एक स्थान पर जल का स्तूरत बनाया. वह जो अस्थान था जो त्रिशूल के प्रहार से एक कुए में तब्दील हो गया जिसे पौराने कथाओं में कहा गया है ग्यान वापी यानि की ग्यान का कुए वही ग्यान वापी जिस पर एक पक्ष ऐसा मस्जिद होने का दावा कर रही है जहां कोई मंदिर कभी था ही नहीं भोले ग्यान वापी की जल से शांत हुए और वहीं हमेशा हमेशा के लिए ध्यान मगन हो गए एक बात मैं आपको ये भी स्पष्ट कर दू कि आज जहां हमारा विश्वनात मंदिर है वहां मंदिर का निर्मान आधुनिक है जिसे 777 में इंदोर की महरानी अहलिया भाई होलकर ने करवाया ये बात आपने उस वक्त भी सुना था जब कासे विश्वनात कॉरिडोर बना था वासली मंदिर था वो उसे ज्यान वापी परिसर में था आज जहां मस्जिद होने का दावा किया जा रहा है अब आप पूछ सकते हैं कि मैं ऐसा किस आधार पे कह रही हूँ अब आपको मैं आधार भी स्पष्ट करती हूँ क्योंकि बिना आधार की बात बिल्कुल नहीं करूँगी वना लिब्रल गंग कूद बढ़ेंगे भोलनात की सवारी है नंदी भोले कि मंदिर इस दुनिया में जहां भी आप देखेंगे नंदी का मुक मंदिर के तरफ हमेशा रहता है कासे विश्वनात के साथ ऐसा क्यों नहीं है कभी आपने सोचा है क्यों नंदी महराज ग्यान वापी परिसर की ओर देख रहे हैं कभी इस बारे में आपने विचार किया है 1194 में मुहमद गौरी ने इस मंदिर को लूटने के बाद इसे तुड़वा दिया था इस मंदिर का निर्मान फिर से कराया गया लेकिन जौनपूर के सुल्तान महमूद शाह ने इसे दुबारा तुड़वा दिया ये बार बार ये प्रक्रिया चलती रही साल 1679 में औरंजेव ने जब एक फर्मान जारी किया जिसके बाद उसने कासे विशुनात मंदिर को द्वस्त करके मस्जित का निर्मान कराने का आदेश दिया जैसा कि मैंने आपको शुरू के पार्टने बताया था क्योंकि उसके सबूत भी मिले वहे कुछ इत्यासकारों के मताबिक ग्यान वापी मस्जित को चौदवे सदी में जौनपूर के शरकी सुल्तानों ने विशुनात मंदिर को तुडवा कर बनवाया था आप सोचिए कि कितने बार ये मंदिर को तोड़ा गया मैं कृष्ण के कर्म सिध्धान्थ में अटल विश्वास रखती हूँ और ये सिध्धान्थ कहता है कि केवल बाहरी बहुते कर्म ही नी बलकि मानसिक विचार भी उसी अनुपात में आपका फल देते हैं जिस औरंग जेव ने कासी में सुनात के शिकर तुड़वा कर वहाँ अवैद गुमबद बनवा दिये वहीं इस नंदी की मुर्ती को क्यूं छोड़ दिया मुर्ती जो इसलाम में हराम है तो इसे क्यूं नहीं तोड़ा बहुत सवाल उठते हैं ना सही औरंग जेवाद में मुसलिम को तोड़ सकते थे हटा सकते थे पर न तोड़ी और ना हटाया क्यूं ऐसा क्यूं हुआ मैं आपको बताती हूँ हिंदूओं को जलील करने के लिए हिंदूओं को बेज़त करने के लिए अपमानित करने के लिए कि देखो इस नंदी को अपने भगवान के प्रिये गण को जो हमारे अल्ला के सामने अपने स्वामी की इंतजार में बैठा है और सदय बैठा ही रहेगा मैं डंके की चोट पर ये घोशना गोलो करते हैं कि हमने असली मस्जिद तुमारे मंदिरों को तोड़ कर बनाई है तुमने तब भी कुछ नहीं किया और अब भी कुछ नहीं कर पाऊगा और ये चीज वो डंके की चोट पर कर रहे हैं और कृष्ण के करम से धांत को ये भूल गया पर हम नहीं भूल सकते जिस नंदी को ब्रिहत हिंदु समाज के अफमान के लिए रख छोड़ा था वही तुमारे गले की फांस बन गया है इसे तुम ना हटा सकते हो और ना नकार सकते हो और आप तुम नकार भी नहीं सकते हो उसका मतलब पता है अब हर पल तुम्हें तुम्हारी नीचताओं का स्मरण कराएगा जब तुम जलील होकर धाड़े मार मार कर रोते रहोगे और घर वापसी भी नहीं कर पाओगे तो तुम्हें पता है क्या लगीगा कुछ याद दिलाती हूँ आपको शाद आप लोगों ने सुना होगा अब मुगलों के खोजाओं के वन्सज अगर इस मामले में अलगी राम अलाब कर रहे हैं तो उन्हें जब उनका जबाब है पुरवजों ने जो किया एको इस नंदी को अपने भगवान के प्रियगण को जो हमारे अल्ला के सामने अपने स्वामी के इंतजार में बैठा है और हमेशा बैठा ही रहेगा तो देखो डंगे की चोट पर यह घोशना करते हैं हमने अपनी हर मस्जिद तुम्हारे मंदीरों को तोड़ कर बनाई है और तुम तब भी कुछ न कर पाए और अब भी कुछ नहीं कर पाओगे पर कृशन के कर्म सिधानत को ये भूल गये पर हम नहीं भूलेंगे जिस नदी को ब्रहत हिंदू समाज के अपमान के लिए नंदी को रख छोड़ा था अब वही तुम्हारे गले की फांस बन गया है इसे तुम ना हटा सकते हो और ना नकार सकते हो अब हर पल तुम्हे तुम्हारी नीचताओं का असमरन कराएगा और जब तुम जलील हो हो कर दहाडे मार कर रोते हुए मरोगे या घरवापसी करोगे तब तुम्हें पता लगेगा कि तुमने नंदी को नहीं अपने काल को रख छोड़ा था शताबदियों से इस नंदी के कान में बाबा विशनात को धाम का पुना प्राप्त करने के लिए भक्तों की आकान चाहें अब फली भूत होने जा रही है पापी मलेचों तुम्हारे करमों का चक्रा पूरा हो चुका है अब मुगलों के खोजाओं के वनसज अगर इस मामले में अलग ही राम अलाप कर रहे हैं तो उन्हें भी जबाब है उनका जबाब है पूर जो ने यही किया था तो तो काली बाई अर्बी ने इस देश को लूटा अगला वीडियो इन्ही खोजाओं की कहानी लेकर मिलाओंगी खोजा नहीं समझे अरे वही पुरिश को तो जो जन्म लेते हैं लेकिन बाद में नपुनसक बन कर जीते थे वो उसे कहते हैं खोजा मैं आपको खोजा के बारे में और विस्तार से बताऊंगी और इस पर वीडियो भी लाऊंगी जिसे कि आपको समझ में आएगा कि आखिर क्या सचाई है ग्यान वापी का ये अंतिम पार्ट जरूर है पर इसके विशय में अभी जो भी अक्टिविटीज हो रही है जो काम उस पे हो रहा है जिस तरीके से खोजबीन चल रही है एक तस्वीर भी निकल कर सामने आया है जिस तस्वीर के नीचे साफ साफ लिखा हुआ है ग्यान वापी मतलब ग्यान का भंडार बनारस और इतना ही नहीं वहाँ पे हमारे हनुमान जी की मूर्ती भी मिली है घंटियां टंगी हुई है साथ में वहाँ के दिवारों पे वहा मंदिर और उसकी हर एक दिवारे चीक चीक कर बता रही है कि हमारा मंदिर ही है और कहीं भी कोई भी पुराने इमारते हैं वो हमारी मंदिर ही है क्योंकि 1400 साल पहले जो 1400 से पहले जिसका कोई इतिहास ही नहीं था जिसका कोई वजूद ही नहीं था जिसका कोई अस्तित्व ही ही मंदिर को हमारे ही पुरातन और हमारे पुराने जितनी भी चीजें थी उनको तोड़कर नश्ट किया गया और अपने मस्जद में और अपने मिनारों में इन्होंने बदलने का कोशिश किया और वही इतिहास कि मुगल बहुत महान थे हम आज तक पढ़ते आएं और पढ़ा भी लगा राष्ट्रगान अब उत्तर प्रदेश सरकार ने योगी आदितनाथ सरकार ने राष्ट्रगान कर दिया है मेंदेटरी कहां जी हां हर मदरसे में अब हर मदरसे में राष्ट्रगान होना मेंदेटरी है राष्ट्रगान होना तै है कि जिस तरीके से सुबह नैशन अन्थम होता है उसी तरीके से मदर से में भी करना अब अनिवार रहे हैं बाकि आप इस पूरे वीडियो से आपको अगर वीडियो इंफॉर्मेटिव लगता है तो आप चैनल को लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करें डोंट फगेट तो डिस क्लिक ऑन बेल आइकन मैं रिक्वेस्टिंग यू ओल कि प्लीज शेयर करें पार्ट वन से लेके पार्ट फोर का पूरा ग्यान वापी का रहस्य हमने कोशिश किया है एक कड़ी से पूरे अंतिम कड़ी तक जोडने का तो हमारे शोद आपको कहां तक समझ में आये हैं और आपको जरा सा भी कहीं कुछ नहीं समझ में आता है आपको किताब के नाम के सासत किताब के पन्ने तक का हमने इसमें जिकर किया है तो आप पन्नों को पलट ये किताबों को पलट ये और आप खुद अधेयन कर सकते हैं सचाई को जानना कोई बुरा नहीं और इस पर ट्रस्ट मी सेकुलरिजम आप